हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल Cooking Mukhiya पर। आज हम दुनिया की सबसे आसान cake की रेसिपी आपके लिए लेकर आए हैं, बिना अवन और बिना अंडा के, वो भी कढ़ाई में। आप सबसे एक निवेदन है, अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। यहाँ पे हमने कुछ ये ड्राई फ्रूट लिए हैं। ड्राई फ्रूट आप अपने पसंद के ले सकते हो। तो यहाँ पे हमने किशमिश, बादाम, काजू को और अखरोट को बारीक बारीक काट लिया है। एक बाउल लिया है, एक तिहाई कप दूध लिया है। दूध हमने यहाँ पे रूम टेम्परेचर का लिया और ये टूटी फ्रूटी ली है। आप इसे जूस में भी भिगो सकते हो, स्ट्रॉबेरी या कैनबेरी। जूस सभी के घरों में उपलब्ध नहीं होता हमेशा, इसलिए हम इसे दूध में बना रहे हैं। अब हमने यहाँ पे थोड़े से खड़े मसाले लिए, इसका हम एक पाउडर बना लेंगे। ये मसाले ज़रूर डालें, इससे cake बहुत ही अच्छा बनता है। तो इस तरह से हम इसे कूट लेंगे। अब यहाँ पे हमने एक पैन लिया है, इसमें हमने आधा कप चीनी डाली है। चीनी को इस तरह से पूरे पैन में फैला दें और गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो कर दें और तुरंत इसे ना चलाएं, इससे चीनी बहुत जल्दी मेल्ट हो जाती है और कैरेमलाइज हो गई है। देखिए चीनी कितनी जल्दी, और इसमें एक अच्छा सा कलर भी आ गया है। अब यहाँ पे हमने एक चौथाई कप ये पानी लिया है और थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी डालें और इस समय हो सके तो गैस की फ्लेम बंद कर दें और इसमें एक अच्छे से उबाल आने देंगे। देखिए तो देखिए हमारा ये कैरेमल सिरप तैयार हो गया है। इससे cake में एक अच्छा कलर आएगा। अब यहाँ पे हमने एक चौथाई कप दूध, रूम टेम्परेचर का दूध लिया था, उसको हमने डाल दिया बोल में। यहाँ पे हमने एक चौथाई कप ऑलिव ऑयल लिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें स्ट्रॉन्ग फ्लेवर वाला ऑयल ना डालें। अब हमने यहाँ पे एक कप मैदा ली है और इसमें जो हमने ये मसाले कूटे थे उसको भी डाल दिया है। और इसमें जायफल थोड़ा सा इस तरह से ग्रेट कर लेंगे, इसे ज़रूर डालें, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब यहाँ पे हमने बेकिंग सोडा आधा टीस्पून ली है और एक टीस्पून बेकिंग पाउडर लिया है। अब इसे हम अच्छे से छान लेंगे। तो देखिए इस तरह से इसमें सारा ऊपर आ गया है, इसे साइड कर देंगे। अब इसे हम पहले हल्के हाथों से इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम मिल्क पाउडर डाल रहे हैं तीन चम्मच, इससे बहुत ही अच्छा cake में टेस्ट आएगा। अभी जो हमने कैरेमल सिरप बनाया था इसको डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। और ड्राई फ्रूट भी हमारे अच्छे से फूल गए हैं। इसे हमने आधा घंटे के लिए सोक करने के लिए रख दिया था। तो इसे मिक्स कर लेंगे। इसे हल्के हाथों से मिक्स करें। यहाँ पे हमने दो चम्मच दूध और ऐड किया है।
इसे हल्के हाथों से मिक्स करें, नहीं तो cake बीच में पकेगा नहीं अच्छे से। अब यहाँ पे हमने एक टिन लिया है, cake टिन, और इसमें हमने बटर पेपर लगा दिया है।
अब हम बैटर को बेकिंग डिश में पोर कर लेंगे।
अब इस पर हम थोड़े से ड्राई फ्रूट, टूटी फ्रूटी और हमारे पास थोड़े से चोको चिप्स थे, उसको भी डाल दिया और टैप कर लिया इस तरह से। यहाँ पे हमने कढ़ाई ली है, उसमें थोड़ा सा नमक डाल के इसे
देसी अवन को प्रीहीट कर लिया है।
इस तरह से ढक दिया है और गैस की फ्लेम हमने स्लो रखी थी। तो देखिए तीस मिनट हो गए हैं।
अब इस।
इस पर हम फिर से ड्राई फ्रूट डाल देंगे, क्योंकि जो हमने पहले ड्राई फ्रूट डाले थे ना, वो थोड़ा सा अंदर चले गए। Cake हमारा फूल गया। ये काम थोड़ा जल्दी जल्दी करें। ये cake बनाना बहुत ही आसान है। आप कभी भी बर्थडे पर, क्रिसमस पे या न्यू ईयर पार्टी पे बना सकते हो। ये इतनी आसानी से कम समय में बन जाता है। तो देखिए शानदार cake हमारा बनकर तैयार हो गया। हमारे cake में 45 मिनट लगे हैं। टूथपिक बिल्कुल क्लीन निकली है। समय ऊपर नीचे थोड़ा सा हो सकता है, हमारे बर्तन और गैस की फ्लेम पे निर्भर करता है। तो देखिए शानदार cake हमारा बन के तैयार हो गया। इसे हमने 15 से 20 मिनट इसे थोड़ा सा ठंडा कर लिया है। अब इसे हम इस तरह से निकाल लेंगे। तो आपको देखने से ही लग रहा होगा, देखिए कितना शानदार कलर आया है और कितना स्पॉन्जी बना है। देखिए तो आप कभी भी बना सकते हो, बर्थडे पे, न्यू ईयर पे या फिर क्रिसमस पे। देखिए शानदार cake बनकर तैयार हो गया है। अगर आपको हमारी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगती तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और तोड़कर हम आपको दिखाते हैं। देखिए, thanks for watching, take care, bye.